हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं सैमसंग के मोबाइल में जो प्री इंस्टॉल गैलरी ऐप होती है उसके अंदर एक हिडन ऑप्शन होता है, हिडन फीचर होता है जिसको एक्टिवेट करना पड़ता है। उसका नाम रहता है Gallery Lab और उसके अंदर बहुत सारे हिडन फीचर्स होते हैं। उन फीचर को कैसे यूज़ करेंगे, कैसे उसको इनेबल करेंगे Gallery Lab को, और ये फीचर कहाँ कहाँ आप यूज़ कर सकते हैं, एक एक चीज़ बताऊंगा दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA tech में। दोस्तों सबसे पहले इस ऑप्शन को इनेबल करने के लिए, इस सेटिंग को इनेबल करने के लिए आपको जाना है अपने मोबाइल की गैलरी में। गैलरी में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ थ्री डॉट्स में। थ्री डॉट्स में जाने के बाद आपको नीचे जाना है यहाँ सेटिंग वाले ऑप्शन पे। जैसे ही आप सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाएंगे और नीचे की तरफ आएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिल रहा है अबाउट गैलरी। आपको अबाउट वाले गैलरी वाले ऑप्शन पे जाना है। उसके बाद आपको यहाँ वर्जन लिखा हुआ है, आप देख रहे हैं ये वर्जन लिखा है इलेवन पॉइंट वन फाइव। आपको यहाँ पर कंटिन्यू क्लिक करना है टेन टू इलेवन टाइम। आप नीचे देखेंगे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा Gallery Lab is enabled. तो आपको इसको कर लेना है इनेबल। दस से ग्यारह बार आपको उसको टैप करना रहेगा तो इनेबल हो जाएगा। इनेबल होने के बाद आप देखेंगे Gallery Lab में जाएंगे, आपको एक ऑप्शन अलग से मिल जाएगा सेटिंग के अंदर अबाउट गैलरी के नीचे, जो पहले नहीं आ रहा था। ये अंडर डेवलप ऑप्शन होते हैं। तो ये इसमें बाय डिफ़ॉल्ट ये कुछ ऑप्शन ऑटोमेटिक ऑन हो जाते हैं, या बोल सकते हैं जो ऑन मैंने कर लिए थे वो ऑन हो जाते हैं। तो मैं आपको स्टार्टिंग से बताता हूँ सारी चीज़ें बंद करके। तो सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है एडवांस वीडियो प्लेयर वाला ऑप्शन। आप देख रहे होंगे सबसे पहला एडवांस वीडियो प्लेयर। पहले बता देता हूँ इसके बिना का और उसके बाद दोनों यूज़ करके बता देता हूँ। तो पहले क्या रहता है दोस्तों, अगर आप यहाँ पर जाएंगे, जैसे मेरी वीडियो है, अगर मैं इस वीडियो को प्ले देख रहे हैं आप, ये वीडियो प्रीव्यू में प्ले हो रही है, अगर मुझे प्ले करना है तो प्ले वीडियो पे करना रहेगा तो ही ये प्ले कर पाऊँगा, तो ही इसको आगे कर पाऊँगा। अगर आप उस सेटिंग में जाके, गैलरी में सेटिंग में जाके, Gallery Lab में जाके अगर आप एडवांस वीडियो वाले प्लेयर को ऑन कर देंगे, उसके बाद आपको करना क्या है, जब भी कोई ऑप्शन को आपको इनेबल करना है उसके बाद आपको इस ऐप को बंद करके दोबारा ही खोलना पड़ेगा तो ही ये वर्क करता है। अगर आप उसको बार बार बंद करेंगे तो ही चलेगा। अब उसके बाद अगर आप जाएंगे उस वीडियो पे तो आप देखेंगे नीचे आपको अलग से ऑप्शन मिल रहा है। अब यहाँ पर आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं, आगे भी बढ़ा सकते हैं। ये ऑप्शन आपको उस सेटिंग को इनेबल करने के बाद ही मिलेगा। आपको बार बार उसको अंदर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, प्ले करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, नॉर्मली भारी प्ले हो जाएगी और इजीली आप उसको यहीं से मेंटेन कर पाएंगे। तो सबसे पहला जो फीचर है वो यही है। दूसरे फीचर के लिए चलते हैं वापस उसके अंदर सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद जाना है आपको वापस Gallery Lab में। तो उसके बाद जो सेकंड फीचर बताने वाला हूँ दोस्तों वो है न्यूएस्ट फोल्डर वाला। ये फीचर क्या है और कैसे यूज़ करता है इसके भी बता देता हूँ। तो पहले तो मैं कर लेता हूँ इसको ऑफ। ऑफ करने के बाद वापस इसको बंद करके चालू करना पड़ेगा, नहीं तो फिर वो वाला ऑप्शन बाय डिफ़ॉल्ट ऑन हो जाएगा। गैलरी में गए, गैलरी में जाने के बाद आपको जाना है एल्बम वाले सेक्शन में। यहाँ पर आप जाएंगे, ये थ्री डॉट्स में जाएंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको क्या ऑप्शन मिल रहा है, camera, edit, short, create album, hide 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 और अनहाइड एल्बम, रिसाइकिल बिन और सेटिंग करके ये ऑप्शन मिल रहे हैं। तो वो जो फीचर है वो इसी में आएगा। तो वापस चलते हैं सेटिंग में और उसको ऑन कर लेते हैं।
यहाँ गए, यहाँ जाने के बाद आपको नेस्टेड फोल्डर मिला, आपने उसको कर लिया ऑन। ऑन करने के बाद वापस गैलरी ऐप को बंद करा। बंद करने के बाद वापस गैलरी ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद वापस यहाँ जाएंगे एल्बम वाले सेक्शन में, यहाँ जाएंगे थ्री डॉट में। अब आप देखेंगे एक नया फीचर आपको मिल रहा है क्रिएट ग्रुप का, आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको कोई भी अपना एक नाम देना है फोल्डर का, एक ये फोल्डर बनेगा, इसको बताता हूँ कैसे यूज़ करते हैं। लाइक मैंने यहाँ पर दे दिया ऐसे, उसको कर लिया क्रिएट। अब क्रिएट करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर एक फोल्डर क्रिएट हो जाएगा ऐसे के नाम से, ये आ गया, आप देख रहे हैं ऐसे के नाम से फोल्डर आ गया है। यहाँ पर आप कोई सी भी अपनी जो एल्बम्स है आप इसको यहाँ पर मूव कर सकते हैं या बोल सकते हैं उसमें अरेंज कर सकते हैं, एक फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। लाइक ये ऐड कर दिया मैंने, तो अब आप देखेंगे एक फोल्डर के अंदर मतलब एक फोल्डर बना दिया और सारे फोल्डर जो भी आपको ऐड करना है उस फोल्डर में आप उसमें ऐड कर सकते हैं, वो भी यहीं से आप देखेंगे यहाँ पर जाके। अब ये तीन फोल्डर मैंने एक फोल्डर के अंदर बना दिए, जो कि मैंने ऐसे नाम से अभी आपके सामने एल्बम क्रिएट करी थी। तो इसके लिए आपको उस ऑप्शन को ऑन करना पड़ेगा तो ही ये काम करेगा। तो जो कि कमाल का फीचर लगा सेकंड जो मैंने आपको बताया। उसके बाद दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ नेक्स्ट फीचर के लिए वापस जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद गैलरी में, गैलरी में जाने के बाद अब आपको जो नेक्स्ट फीचर है वो है स्टोरी स्लाइड शो का। अब स्टोरी स्लाइड शो का ऑप्शन क्या है, कैसे यूज़ करते हैं, तो उसके लिए मैं पहले मैंने इसको बंद कर दिया। बंद करने के बाद ऐप को कर दिया बंद। वापस मैंने गैलरी को ओपन करा। ओपन करने के बाद यहाँ जाना है स्टोरी वाले ऑप्शन पे, तब जाएंगे तब आप देख रहे हैं ये स्टोरी आपको दिख रही है। अब मैं यहाँ पर अपनी कोई सी भी फोटोज़ खोल रहा हूँ तो ये मेरे मतलब स्टोरी पे क्लिक कर रहा हूँ तो बड़ी डिफाइन ये मेरी फ़ोटोज़ सारी दिख जा रही हैं। बट अगर उसको इनेबल कर लूँगा तो जैसे अपन व्हाट्सएप पर स्टोरीज देखते हैं या इंस्टाग्राम पे देखते हैं वैसी स्टोरी वर्क करेगी। कैसे? सेटिंग में जाना है, सेटिंग में जाने के बाद Gallery Lab पे जाना है। Gallery Lab पे जाने के बाद आपको स्टोरी स्लाइड शो वाला ऑप्शन दोनों ऑन कर लेना है, स्लाइड शो ट्रांजेक्शन और स्लाइड शो दोनों को ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद आप वापस ऐप को बंद करना है, वापस गैलरी पे जाना है। गैलरी में जाने के बाद अब देखेंगे मेरी स्टोरी पे आ चुके हैं। अब मैं यहाँ पर स्टोरी पे देख रहे हैं, आप देख रहे हैं story automatic tab wise place होती जाएगी। ये देख रहे हैं ये उस ऑप्शन के बाद ही आपको बहुत मज़ा आ जाएगा। ये पर्टिकुलर डेट के हिसाब से आपकी स्टोरी यहाँ पर प्ले हो जाएगी, जो कि बहुत शानदार फीचर है, जो मुझे बहुत शानदार फीचर लगा। यहाँ पर आप कोई सा भी खोलेंगे सब वैसी स्टोरी टाइप वर्क करेगा, ये सारी जगह स्टोरी जगह वर्क कर पाएगा। आप देख रहे हैं जितनी भी फोटोज़ होंगी पूरी स्टोरी की तरह वर्क करेंगी, जो कि बहुत शानदार फीचर मुझे लगा। अब नेक्स्ट फीचर के लिए वापस अपन को जाना है यहीं पर। जो नेक्स्ट फीचर है वो बहुत कमाल का फीचर है दोस्तों। यहाँ पर क्या रहता है, अगर आप इसी एल्बम पे जाएंगे, आपको वाईफाई डायरेक्ट से अगर शेयर करना आता है, आपको वाईफाई डायरेक्ट के थ्रू आप अपनी फ़ोटोज़ को या वीडियो को शेयर कर सकते हैं। बट अगर आप यहाँ पर अभी शेयर करने पर जाएंगे, लाइक यहाँ पर गए, यहाँ पर अगर आपको शेयर का ऑप्शन अभी नहीं मिलेगा, आपको अगर इसी एल्बम को शेयर करना हो या बोल सकते हैं इस फोल्डर को शेयर करना है तो आपको यहाँ शेयर करने का ऑप्शन नहीं मिलता। अगर आपको पूरी एल्बम शेयर करना है तो आपको एक एक करके फ़ोटो को सिलेक्ट करना पड़ेगा तो ही आप शेयर कर पाएंगे। बट एक ऑप्शन को इनेबल कर लेंगे तो आप वाईफाई डायरेक्ट के थ्रू पूरा का फोल्डर ईजीली शेयर कर पाएंगे। उसके लिए वापस जाना है वहाँ पर सेटिंग में, सेटिंग में जाने के बाद आपको ये ऑप्शन मिलेगा share album by WiFi direct, आपको कर लेना है इसको ऑन। ऑन करने के बाद आप जैसे ही इसको बंद करेंगे, बंद करने के बाद आप गैलरी को खोलेंगे, यहाँ पर जाएंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक नया ऑप्शन मिल रहा है। पहले आपको शेयर का ऑप्शन नहीं मिल रहा था, अब यहाँ पर आपको शेयर का ऑप्शन मिल रहा है। जैसे शेयर पे क्लिक करेंगे वो बाय डिफ़ॉल्ट वाईफाई डायरेक्ट आपसे पूछेगा और इजीली वहाँ पर आप शेयर कर पाएंगे अपनी फोल्डर को, वो भी वन क्लिक पे, जो कि बहुत ही कमाल का फीचर है, शेयरिंग के लिए बहुत ही अच्छा फीचर है। जो नेक्स्ट फीचर बताने वाला हूँ दोस्तों वो भी बहुत ही कमाल का फीचर है जो मुझे बहुत शानदार लगा। उसके लिए पहले मैं उस फीचर को ऑफ कर दूँ। अब मैंने ये फीचर को ऑफ कर दिया। ऑफ करने के बाद मैं वापस गया गैलरी पे। दोस्तों जो नेक्स्ट फीचर है वो डिलीट को लेके, अगर आप कोई सी भी फोटो या वीडियो को डिलीट मारते हैं तो वहाँ पर आपको नीचे एक नोटिफिकेशन आता है कि ये रिसाइकिल बिन में मूव हो जाएगा। बट अगर आप उस ऑप्शन को इनेबल कर लेंगे जो नेक्स्ट फीचर बताने वाला हूँ, उसके बाद होगा क्या, वो आपको बताएगा कि रिसाइकिल बिन में ऑलरेडी इतना डेटा पड़ा हुआ है या बोल सकते हैं इतना स्टोरेज पहले से ही फुल है, और अगर आप ये डाल देंगे तो टोटल मेमोरी इतनी वहाँ पर रिसाइकिल बिन में यूज़ हो जाएगी। कैसे, तो उसके लिए वापस Gallery lab में जाना है। Gallery lab में जाने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है, ये मिल रहा है शो ट्रैश स्टोरेज, आपको उसको कर लेना है ऑन। ऑन करने के बाद आपको वापस जाना है, इस ऐप को बंद करना है। ऐप को बंद करने के बाद वापस गैलरी को खोलना है। खोलने के बाद आपको किसी भी फोटो या वीडियो को डिलीट मारना है। वहाँ पर आप देखेंगे आपको नया ऑप्शन मिल रहा है, जैसे बता रहा है six six thousand four hundred twenty seven M B का मेरे पास पहले से ही डेटा वहाँ पर ऑलरेडी है। अगर आपको थोड़ा सा ब्लर लग रहा है तो मैं इसको थोड़ा क्लियर विजिबल कर लेता हूँ। ये आप देख सकते हैं, अब आपको दिख रहा होगा सिक्स फोर टू सेवन का डाटा इन this trash. अगर आप ये डाल देंगे तो टोटल इतनी मेमोरी वहाँ पर हो जाएगी। तो ये भी बहुत काम का फीचर है। बार बार अपन भूल जाते हैं कि इस रिसाइकिल में कितना स्टोरेज है। जब भी आप डिलीट करेंगे, चाहे आप फोटोज़ डिलीट करो चाहे कुछ भी करो, तब भी आपको ये बता देगा कि इतना स्टोरेज वहाँ पर है। तो कि बहुत कमाल का फीचर है। जो दोस्तों नेक्स्ट फीचर बताने वाला हूँ वो है आपका स्टोर, उसको एल्बम को लेके। अगर आप किसी भी एल्बम पे जाते हैं, अब मैं बता देता हूँ, पहले उस ऑप्शन को बंद कर देता हूँ, फिर आपको उसका ऑप्शन का यूज़ बताता हूँ। वापस जाना है Gallery lab में। Gallery lab में जाने के बाद मैं पहले उन ऑप्शन को बंद कर देता हूँ सबको। तो दोस्तों अब मैं उसके लिए आपको जाता हूँ, उस ऐप को बंद कर लेता हूँ। बंद करने के बाद वापस इसको गैलरी को खोलता हूँ। अगर आप किसी भी एल्बम पे जाएंगे तो आप देखेंगे एल्बम की जो फ़ोटोज़ हैं सिंपली अरेंज्ड हैं, ये कोई डेट वाइज नहीं आ रही। अगर आप पिक्चर्स में जाएंगे तो यहाँ आपको डेट वाइज मिल जाती है, डेट वाइज आप देख रहे हैं। यही चीज़ अगर आपको अपनी एल्बम में इनेबल करना है तो उसके लिए वापस जाना है आपको थ्री यहाँ थ्री डॉट में, फिर सेटिंग में, सेटिंग में जाने के बाद Gallery lab में यहाँ पर आएंगे आप नीचे की तरफ, ये आपको मिल रहा है ये टाइमलाइन इन एल्बम का, ये चारों ऑप्शन आपको ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद आपको अपनी ऐप को वापस बंद करना है।
ऐप को बंद करना है, फिर खोलना है उस ऐप को। ऐप को खोलने के बाद एल्बम पे जाएंगे। अब आप देखेंगे यहाँ पर आपको डेट डेट वाइज दिख रही है, जो पहले नहीं दिख रही थी। आप कोई से भी फोल्डर में जाएंगे सब आपको डेट वाइज अरेंज होके दिखेंगी, जो कि बहुत शानदार फीचर है दोस्तों। जो नेक्स्ट फीचर है वो भी बहुत कमाल का है दोस्तों। कैसे, अगर आप किसी फ़ोटो पे जाएंगे और उसका स्टेटस देखेंगे नीचे की तरफ, तो ये आपको बताएगा कि फ़ोटो कहाँ खींची है, कब खींची है, क्या फ़ोटो का नाम है और क्या सेव है और क्या क्या पूरी रेफरेशन मिल रहा है। अब आपको यहाँ पर नीचे चाहिए एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, कैसे, इसके लिए वापस जाना है थ्री डॉट में, थ्री डॉट में सॉरी बाहर आके आपको जाना है थ्री डॉट में, यहाँ जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे जाना है, यहाँ पर जाना है Gallery Lab में। Gallery Lab में जाने के बाद आपको नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर मिल रहा है show X E F I detail and show cache image detail. मतलब ये आपको कुछ नॉर्मल से इन्फॉर्मेशन बता देगा उस फोटो के बारे में। कैसे, लाइक ये मेरी कोई सी भी फ़ोटोज़ को मैंने खोल लिया, यहाँ जाने के बाद ऊपर की तरफ स्वैप करेंगे तो आप देखेंगे नीचे अलग से इन्फॉर्मेशन मिल रही, ई एक्स आई इन्फॉर्मेशन मिल रही है आपको, थंब की कितनी आपकी कैच मेमोरी जो कि मैंने ऑन कर ली है, तो ये भी आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे दिलाता है अगर आप चाहते हैं कितनी कैश मेमोरी आपकी पड़ी हुई है। और बहुत कुछ बता रहा है, आपने रोटेट कितने डिग्री करा है, कब खींचा था, design time, organisation time, modification time, बहुत कुछ आपको यहाँ पर बता रहा होगा। तो ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के लिए होता है दोस्तों। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है दोस्तों आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं। और दोस्तों हो सके तो मुझे Comment करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी या कौन सा आपको इसमें फीचर अच्छा लगा दोस्तों। और हो सके तो मुझे कोई नई टिप देना चाहते हैं या नया टॉपिक बताना चाहते हैं जिसमें मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊँ तो आप मुझे सजेशन भी दे सकते हैं दोस्तों। और मेरे वीडियो को शेयर करना भी ना भूलें दोस्तों। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। तो thank you दोस्तों।